जो अभी अभी ताजी समचार से हमें पता चला है कि हम जब बैंक में पैसा जमा करने के लिए जाएंगे तो कल यानि नौ तारिकों बैंक हमारा बंद रहेगा और अगर हम बैंक में पैसा जमा करने जाएंगे तो I think 20 तारिक तक हम सिर्फ और सिर्फ 4,000 रुपए ही जमा कर पाएंगे हाँ सिर्फ 4,000 रुपए ही जमा कर पाएंगे इससे अधिक पैसा हम नहीं जमा कर पाएंगे और जो तिक्कत आने वाली है वो कल से यानि 9 तारिक से 9 नौंबर से आने वाली है कि अब आप मार्केट में जाएंगे तो आपको बहुत सारी प्रस्तितियों का सामना करना पड़ जाएगा जैसे कि अगर आप सौपचास और बीस के नोट नहीं है तो बुधवार को आप कुछ नहीं कर पाएंगे बजार से दूद रासन सब जिफल नहीं खरीद पाएंगे चोटे होटलों में कार्ट पेमेट नहीं होता है खाना नहीं खा पाएंगे इस तरीके से बहुत सारी दिक्कते आपको सामने देखने को मिलेगी और इन दिक्कतों का आपको सामना करना पढ़ सकता है और हम जादस जादा पैसे भी नहीं जमा कर पाएंगे क्योंकि ATM कल भी बंद है और आज 12 बजे से ATM को बंद कर दिया जायागा बैंक भी बंद है तो इस तरीके से आप बिल्कुत परसान हो जाएंगे तो आगे मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने पैसे को कैसे ट्रांसपर करके और दूसरे नोट में बदल सकते हैं इतना देखने के लिए धन्यवाद